जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आज का दिन भी ट्रेडिंग के हवाले से अच्छा गुज़रा होगा। अगेन एक अच्छा दिन आप कह सकते हैं क्योंकि इंडेक्स की क्लोजिंग जो है वो पॉजिटिव पर रही, लेकिन ड्यूरिंग द सेशन जो हमारा कल भी ख़्याल था कि मार्केट जो है वो अभी भी profit टेकिंग की ज़र्द में है, तो आज भी मार्केट में profit टेकिंग देखने में आई। अ, दो मर्तबा जो है वो मार्केट आप यूँ कह कह सकते हैं कि जी नेगेटिव क्लोजिंग देते देते बची। देन मार्केट में हमें ए, एक रिकवरी जो है वो देखने को मिली। लेकिन बात ये है कि अगर ये रिकवरी जो है ये मार्केट में वॉल्यूम के इंक्रीज़ होने के साथ होती, वॉल्यूम भी बढ़ता, तो यकीनन ये जो मोमेंटम है मार्केट का इसको हम बेहतर कह सकते थे। लेकिन अभी right at the moment situation ये है कि मार्केट को जितने वॉल्यूम की ज़रूरत है और जिस जगह पर इस वक्त इंडेक्स पहुंच चुका है, वॉल्यूम डबल हो जाना चाहिए था, लेकिन वॉल्यूम इंक्रीज नहीं हो रहा, बल्कि हर गुजरते हुए दिन के साथ वॉल्यूम कम हो रहा है, तो ये कोई अच्छा साइन नहीं है। बाकी मज़ीद जो है वो इंशाअल्लाह जिस वक्त हम कैंडल स्टिक को डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर इस बात को हम दोबारा से देखने की कोशिश करेंगे कि वॉल्यूम कितना है और कैंडल स्टिक क्या कह रही है। दो सौ छियासठ पॉइंट्स के इजाफे के साथ अगर हम सर्किट ब्रेकर की बात करें तो आज भी बहरहाल माशाल्लाह से तेरह कंपनीज जो हैं वो हमें अपर कैप में नज़र आ रही हैं। कल हमने सर्ल के हवाले से स्पेशली बात की थी, उसके बाद मुझे काफ़ी मैसेजेस मौसूल हुए, कुछ ऑफिशियल और कुछ अनऑफिशियल्स, लेकिन किसी भी मैसेज में कुछ लोगों ने यूट्यूब्स के लिंक भेजे, किसी ने कुछ भेजा, किसी ने कुछ भेजा, लेकिन प्लस माइनस बात सिंपल, कोई क्लैरिटी नहीं थी, ना किसी की वीडियो में क्लैरिटी थी, ना किसी की कोई बात में क्लैरिटी थी। हमने भी अपनी वीडियो के अंदर वो तमाम बातें बयान कर दी थी कि एसपीएल क्या है, उसके कितने परसेंट के शेयर्स हो सकते हैं, वो ज़ैली कंपनी है। हमारा ये नुक्ता नहीं था, हमारा नुक्ता ये था, मैं ये पूछना चाह रहा था कि सर्ल कंपनी की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो notification as a material information वो भेज रही है या कुछ भी कर रही है, उसके अंदर क्लैरिटी होनी चाहिए। ये share होल्डर का हक है। आप उसमें मुबहिम चीज़ें ना लिखें कि दी कंपनी, आप उसमें मेंशन करें कि जी वो सर्ल pakistan है, एसपीएल कंपनी है, उसके इतने परसेंट के स्टेक जो है वो हम हम बेचने जा रहे हैं या शेयर्स बेचने जा रहे हैं, बात खत्म हो जाती है यार, ताकि share होल्डर को पता लगे ना कि आप क्या करना चाह रहे हैं। अ, हमें भी जब वो नोटिफिकेशन मिला, हमने भी उसको पढ़ा, इधर उधर से वेबसाइटों से जाकर ढूंढा, तो वेबसाइट वालों ने भी तो सारी चीज़ें इधर उधर से उठा के इकट्ठी करके लिखी थी। क्लैरिटी तो नहीं है, क्लैरिटी तो वो होगी जो कंपनी मेंशन करेगी। बात अपनी जगह पर अभी भी मुबहिम है, इनकम्प्लीट है, और सर्ल को चाहिए कि वो एक डिटेल में, मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में वो डिटेल जो है वो मेंशन हो जाएंगी, हो सकता है आज ही हो गई हो, लेकिन मेरी नज़र से नहीं गुजरी।
तो कोई नहीं जी, वो जितने भी लिंक्स आप दोस्तों ने भेजे वो सारे के सारे जो थे वो आ, मेरे नज़दीक तो आ, कोई इतनी ख़ास अहमियत नहीं रखते, उसमें कोई डिटेल्स नहीं थी। वो वो डिटेल्स जो थी वो ऑलरेडी हम वीडियो के अंदर डिस्कस कर चुके थे। एसपीएल का बता चुके थे, जैली कंपनी का बता चुके थे, उसके कितने परसेंट स्टेक्स जो है वो बेचने जा रहे हैं वो भी बता चुके थे। तो कोई हमारा सवाल वहीं का वहीं रहा और वो सवाल क्लियर होगा जब सर्ल वाले एक्सप्लेनेशन देंगे डिटेल में pakistan stock exchange को कानून के मुताबिक। तो हमारा सवाल अपनी जगह कायम है जी। आगे चलते हैं। तेरह कंपनीज माशाल्लाह से अपर कैप रही, जिसमें I N I L और सरे फहरिस्त है, बड़ा share है, वॉल्यूम भी रिस्पेक्टिवली आप कह सकते हैं कि अच्छा था। लोअर कैप की बात करें तो लोअर कैप में कोई ख़ास काबिल ज़िक्र कंपनी जो है वो हमें नज़र नहीं आ रही। देखिए stock exchange में जो अनाउंसमेंट्स होती हैं ना, उनमें एक जो मटेरियल इन्फॉर्मेशन है उसको ज़रूर देखा करें। अब ये एक दो चीज़ें मेरी नज़र से गुजरी थी और आप साथ में ये ज़रूर देखा करें कि जो कंपनी के डायरेक्टर्स हैं वो कंपनी में क्या करने कर रहे हैं या क्या करने जा रहे हैं। अब मिसाल के तौर पर S M C P L है, सेफ मिक्स वाले। अब इनका जो आ, मैंने ये अभी मैं मटेरियल सॉरी डिस्क्लोजर जो जो है मैं पढ़ रहा था, तो उसमें अब ये डायरेक्टर साहब ने शेयर्स बेचे हैं काफ़ी ज़्यादा तादाद में। अब ये चीज़ शो करती है कि जिस वक्त डायरेक्टर्स जो हैं वो एक हाई लेवल पर जाकर उसमें से निकलने की कोशिश करते हैं शेयर्स में से, तो ये भी आपने जहन में रखना होता है कि जिस कंपनी के शेयर्स मेरे पास हैं उसके डायरेक्टर्स क्या कर रहे हैं। तो इन्होंने अपने शेयर्स बेचे हैं और काफ़ी अच्छी तादाद में बेचे हैं। इसके अलावा जो दूसरी है वो सुनहरी बैंक है। अब उन्होंने छः लाख के करीब जो शेयर्स हैं वो ख़रीदे हैं। तो ऐसी चीज़ें ज़रूर देखा करें। ये मैंने इसलिए आज ये चीज़ें ऐड की, बहुत कम ये चीज़ें हम डिस्कस करते हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती हैं और हमें वैसे ही शौक होता है कि <laughs> हाँ कोई दोस्त आए और वो कहे जी ये तीन बाय कॉल्स हैं and then so and so. हालांकि बाय की कॉल्स इतनी अहम नहीं होती, अहम ये चीज़ें होती हैं। आप एक कंपनी को जब पता ही नहीं है आपको कि जिस कंपनी के आप share खरीद रहे हैं उसके डायरेक्टर्स क्या कर रहे हैं उस कंपनी के साथ या उसकी मटेरियल इन्फॉर्मेशन क्या आ रही है, तो क्या करेंगे आप बाय की कॉल को? लर्न लर्निंग तो कभी भी नहीं होगी आपकी। आगे चलते हैं। तो ये दो जो थी वो मैंने इसलिए शामिल की कि फ्यूचर में आप अपने आप को इसकी आदत डालिए और कोशिश करेंगे क्योंकि एक आध अगर हमें हाँ, हमारी भी नज़र से कोई इंपॉर्टेंट चीज़ गुजरे तो उसको हम अपनी वीडियो का हिस्सा बना लें। आगे चलते हैं जी और बात करते हैं ओवरऑल मार्केट की। बैंकिंग सेक्टर जो है वो एक मरतबा फिर जो है वो इन हुआ। पिछले दिनों जिस वक्त इंटरेस्ट रेट के कम होने की बातें हो रही थीं और उसमें मैं एक चीज़ और ऐड कर दूं कि सबसे ज़्यादा जिस वक्त वो मार्केट के अंदर जो थी वो आ, हमें रिवर्सल आता हुआ नज़र आया था, तो उसमें एक शख्सियत का नाम लिया गया था कामरान खान का, कि जी कामरान खान के ट्वीट ने जो है जी वो मार्केट का पासा पलट दिया। भाई मैं अपनी काफ़ी सारी वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ कि कामरान खान बजाते खुद एक बहुत बड़ा स्टेक होल्डर है stock market के अंदर। तो इसलिए आप चीज़ों को समझा करें। हमारे, हमें इस बहुत सारे स्पॉन्सर्स नहीं मिलते इसलिए कि बहुत सारे जो लोगों के नाम ले लिए जाते हैं। तो इसलिए किसी की बात पर भी कान धरने से पहले आप इस चीज़ को देखा करें कि उसका अपना स्टेक क्या है, ठीक है। तो इंटरेस्ट रेट के हवाले से बातें हुई थी कि जी वो एकदम से जो है वो मीटिंग कॉल की जाएगी और देन जो है जी वो इंटरेस्ट रेट कम हो जाएगा, फिर हुआ तो ना <laughs> मार्केट रिकवर कर गई। हो सकता है जिन्होंने अपना माल बेचना हो वो बेच लिया हो। तो चीज़ को देखा करें कि बात कौन कर रहा है, क्यों कर रहा है और उसमें कितनी जो है वो उसमें अहमियत है। अब जब के इंटरेस्ट रेट कम नहीं हुआ तो उसका डायरेक्टली जो है वो इम्पैक्ट किसने ले लिया? बैंकिंग सेक्टर ने। अब बैंकिंग सेक्टर दोबारा से रिवाइव होता हुआ नजर आ रहा है। जो उसमें profit टेकिंग हो चुकी थी वहां से अब चीज़ें जो है वो वापसी का रास्ता इख्तियार किए हुए हैं। तो इसलिए चीज़ों को ज़रा देखा करें कि किस एंगल के साथ मार्केट जो है वो मूव कर रही है। अब बहुत सारी चीज़ें तो एक वीडियो के अंदर डिस्कस नहीं हो सकती, यकीनन 10-15 मिनट होते हैं हमारे पास सिर्फ। राइट, आगे चलते हैं जी और बात करते हैं। अच्छा यार, ये दो यहाँ पर एक चीज़ जो है वो थोड़ी सी मैंने आपसे डिस्कस करना थी और वो ये है कि 266 पॉइंट्स का इजाफा तो मार्केट ने दिया, लेकिन ओवरऑल मासिवाय बैंकिंग सेक्टर के आपको कुछ भी चलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। तो ये अभी जो मैंने आपसे बात की इंटरेस्ट रेट के हवाले से, ये उसी के पीछे ही ये राज है सारा। आगे चलते हैं जी और बात करते हैं किसने कितने पॉइंट्स डाले। तो बैंकिंग सेक्टर 300 पॉइंट 300 पॉइंट्स के साथ सरे फहरिस्त है, then engineering sector and then so and so दो दो चार चार पॉइंट्स के साथ चीज़ें जो है मार्केट बैलेंस नहीं है। मार्केट का सिर्फ एक सेक्टर लीड कर रहा है, वॉल्यूम कम है, नतीजा आप खुद भी निकाल सकते हैं, नहीं तो कैंडलस्टिक पर जाके हम तो निकालेंगे थोड़ा बहुत। आगे चलते हैं जी और अगली जो है खबर वो ये है कि फाइनेंस मिनिस्टर ने ये कहा है कि फाटा और पाटा, ये जो हमारे जिनको किसी दौर में इलाका गैर कहा जाता था, उनके हवाले से जो एग्जम्पशन थी टैक्सेस में उनको विड्रॉ किया जा रहा है। अगर किसी के नॉलेज में हो तो वहाँ पर कुछ स्टील मिल्स भी हैं उस एरिया के अंदर, और मेरा ख्याल है कि उस हवाले से जिस वक्त ये एग्जम्पशंस वापस ली जाएंगी तो उनको भी उतना ही टैक्स लगेगा जितना कि पंजाब में या किसी और जगह पर स्टील मिल्स को लगता है। तो इसका भी असर आएगा, लेकिन चूँकि मेरा हदूद दरबा जो है वो इतना अच्छा नहीं है तो इसलिए बहुत सारी चीज़ें जो है वो प्लस माइनस हो जाती हैं। तो आप ज़रूर देखिएगा कि जिस जिस कंपनी के आपके पास शेयर्स हैं उनके प्लांट्स कहाँ कहाँ पर हैं, ये चीज़ ज़रूर देखिएगा। और इसके साथ एक कंपनी जो कि सिगरेट बनाने वाली है उनके भी मामलात इसमें आएंगे, तो ये ज़रा तफसील ज़रूर देख लीजिएगा। ये हिंट मैंने आपको इसलिए दे दिया क्योंकि अभी मेरे पास इसकी कंफर्म इंफॉर्मेशन नहीं है, तो वो जिस वक्त कंफर्म होगी तो इंशाल्लाह फिर आने वाले दिनों में हम वीडियो में शामिल करेंगे कि वो कंपनी कौन सी है।
आगे चलते हैं जी और अगली खबर यह है कि पब्लिक डेट जो है ये एट ट्रिलियन। अब देखिए बात यह है कि ये दिन ब दिन इसमें इजाफा क्यों हो रहा है और दूसरी बात यह है कि बैंक क्यों तरक्की कर रहे हैं। पिछले दिनों जिस वक्त इंटरेस्ट के हवाले से बात हो रही थी तो मैंने मैं शुरू से एक बात का जो है वो वीडियो में बात कर रहा हूं कि pakistan में इंटरेस्ट रेट के हवाले से जो बातें होती हैं उसका दुनिया के साथ मामला थोड़े से डिफरेंट है। pakistan में इंटरेस्ट रेट बढ़ता है, बैंकिंग सेक्टर तरक्की क्यों करता है? इसलिए कि आगे आगे ग्राहक बैठा हुआ है और वो इतना बड़ा ग्राहक जो है वो pakistan गवर्नमेंट की शक्ल में है, लिहाजा उसको किसी बिजनेस को लोन देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। बिजनेस लोन ले ना ले उनको क्या फ़र्क पड़ता है, एक्स ले वाई ले, उन्होंने तो आगे से इंटरेस्ट रेट ही चार्ज करना है। लिहाजा चूँकि गवर्नमेंट ऑफ pakistan जो है उसका पेट बहुत बड़ा हो चुका है, लिहाजा बैंकिंग सेक्टर तरक्की करता चला जा रहा है। एक बात। दूसरी चीज़ ये है कि बैंकिंग में जो लोग हैं, जो डिपॉजिट्स हैं, लोग धड़ाधड़ उसमें जमा करवाते हैं और वहां से वो आउटपुट भी नहीं लेते और देन बैंकों को डबल profit होता है। इसलिए हम जो है वो करंट अकाउंट के खिलाफ हैं। ये साथ में मैं अपनी भी एक बात करता चलूँ कि करंट अकाउंट में आप जब तक पैसा रखेंगे banks जो है वो डबल ट्रिपल कमाएंगे, उनकी जो है वो चांदी है। तो इस वजह से चूंकि हमारा जो पब्लिक डेट है वो बढ़ता चला जा रहा है, इसलिए बैंकिंग सेक्टर जो है वो मजीद परफॉर्म करेगा। हाँ, आने वाले दिनों में अगर कोई ऐसी खबर आती है कि जी इंटरेस्ट रेट कम हो रहा है तो वो बजट के बाद ही आएगी, उससे पहले बहुत मुश्किल है। आगे चलते हैं और आखिरी खबर जो है वो पीआईए के हवाले से है कि पीआईए की जो प्राइवेटाइजेशन की जो बिड्स हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा है या प्राइवेट जो मिनिस्टर साहब हैं कि जी बिड्स जो हैं वो हम टीवी पर दिखाएंगे, लाइव बिडिंग होगी ताकि किसी किस्म का कोई शको शुबा ना रह जाए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि जो <laughs> कुछ होना था वो हो चुका है। आगे चलते हैं जी और मज़ीद को खबर जो है वो नहीं है जो शामिल की जा सके और बात करते हैं कैंडल की। कैंडल स्टिक में सबसे पहली चीज़ जो है वो वॉल्यूम की है, जिसका मैंने कल भी जिसकी इंडिकेशन की थी कि मार्केट में वॉल्यूम अच्छा नहीं है और आज का वॉल्यूम कंपैरेटिवली अगर हम देखें तो गुज़िश्ता लगने वाले कोई रफली रफली को ट्वेंटी सेशन से कम है। ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है कि अगर आप थोड़ा सा गुज़िश्ता जायज़ा लें तो रफली रफली कोई ट्वेंटी के करीब सेशंस हैं कि जिनसे कम वॉल्यूम था आज, बहुत कम वॉल्यूम है। आज जुमेरात का दिन है, आ, कल जुमा है, कल फ्राइडे है, मार्केट जो है वो 75 की रेजिस्टेंस के करीब है, वॉल्यूम जो है वो लो है। तो बेहतर ये है कि अभी कल का दिन भी वेट एंड सी किया जाए कि मार्केट का रुख क्या बनता है, क्योंकि right at the moment candlestick बहुत छोटी है, वॉल्यूम उसको सपोर्ट नहीं कर रहा, मार्केट रेजिस्टेंस के करीब है, profit टेकिंग जो है एक दिन में जो है वो रफली देखी गई है। अगर हम इसको दोबारा से देख सकें तो थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन हो जाएगी कि आपको profit टेकिंग जो है ये होती हुई नज़र आई, ना सिर्फ कि आज बल्कि यस्टरडे भी आपने देखा। इसलिए बेहतर यह है कि कल तक का वेट किया जाए, एक बात। दूसरी बात यह है कि इंडिविजुअल शेयर्स जो हैं उनको देखा जाए कि आया कि उनको वॉल्यूम सपोर्ट कर रहा है और राइट एट द मोमेंट वो share किस प्राइस पर ट्रेड हो रहे हैं। हमने कल दो शेयर्स बाय करने की कोशिश की थी, आज हमने कोई भी रिकमेंड नहीं किया। हम भी वेट एंड सी पे हैं कि सिचुएशन क्या है। कुछ शेयर्स जो थे हमारे प्रीवियसली वो अच्छे चल गए, अब जो है वो हम देखते हैं। आखिर में सिर्फ एक बात जो है वो ये है कि अगर कुछ दोस्त अभी भी हमारे ग्रुप के हवाले से जो है वो मैसेजेस आ रहे हैं मुझे, उनसे गुजारिश ये है कि वो पाँच तारीख तक का वेट कर लें। इस बार हम कोशिश करेंगे कि अपनी जो रजिस्ट्रेशन है वो पच्चीस तारीख से ओपन कर दें ताकि आप जो है वो उसको ज्वाइन कर सकें। अभी सोलह तारीख हो चुकी है, अब आप ज्वाइन भी करेंगे तो पीछे आठ दस दिन है, मुफ्त में आपको फीस जो है पड़ जाएगी, तो थोड़ा इंतज़ार कर लें। हाँ, अगर आपने हमारा जून के महीने का ट्रेनिंग सेशन ज्वाइन करना है, जिसमें हमारे पास दो जो हैं वो ट्रेनिंग सेशंस हैं, एक है इन्वेस्टर का और दूसरा है बिगिनर्स प्लस इन्वेस्टर का। अगर इसकी आपने इन्फॉर्मेशन लेनी है तो व्हाट्सअप का नंबर व्हाट्सअप कीजिए, नंबर जो है वो आपको थंबनेल से भी मिल जाएगा और आ, हमारे चैनल से भी मिल जाएगा। इजाज़त दीजिए, खुश रहें, आबाद रहें। देखिए, कोशिश ये करें कि मेरी वीडियो देखें, किसी की भी वीडियो देखें, उसमें से आप अपने share के हवाले से लाज़मन कुछ देखने की कोशिश किया करें कि मार्केट आपके share को किस तरह से मुतासिर कर सकती है। ओवरऑल मार्केट मुतासिर होगी तो आपका share लाज़मन मुतासिर होगा, इसलिए मार्केट के साथ चलना होता है। इस वक्त मार्केट वेट एंड सी का मुजाहरा करने का कह रही है, तो हमें मार्केट की बात सुननी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, अगर कल मार्केट आपको परफॉर्म करती हुई नज़र आती है तो जो share आपने पंद्रह रुपये पर ख़रीदना था वो आप साढ़े पंद्रह सोलह पर ख़रीद लीजिएगा मंडे वाले दिन। देख लें कि मार्केट क्या करती है। वीकेंड बड़ा इंपॉर्टेंट है। इजाज़त दीजिए जी, अल्लाह हाफिज़।